हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल आपका CHATORI CORNER पर। तो Navratri हो या कोई भी व्रत हो तो हम लोग सोचते हैं कि हमें कुछ इजी और झटपट बनने वाला रेसिपी पता चल जाए जो हम फटाफट बना के और उसको एंजॉय कर सकते हैं। तो मैं यहाँ दो रेसिपी लेकर आई हूँ जो झटपट तैयार हो जाएगी और आपको ज़्यादा टाइम भी इन्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा उसमें। तो चलिए मैं ये दिखने में यम्मी सी रेसिपी तैयार करते हैं। तो जिसके लिए मैंने लिया है होममेड दही है, ये मैंने घर पे ही जमाई है और इसमें से मैं कुछ दही ले लूँगी। आपको जितनी नीड है आप उतना लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे आधी कटोरी दही का यूज़ किया और उसको अच्छे से मैं विस्क कर लूँगी। आप किसी की हेल्प या विस्कर है आपके पास या जिस तरीका मेरे पास ही मैं यूज़ कर रही हूँ ये है, तो इससे विस्क कर लिए फटाफट से। तो देखिए ये जो दही वाली रेसिपी बना रहे हैं बहुत टेस्टी रहती है। तो ये बनाएंगे मखाने से। मखाने यहाँ पे थोड़ा क्रिस्पी से लीजिएगा आप। तो मैंने इसको ड्राई रोस्ट कर लिए थे और बस इसमें यहाँ पे मैं दही ऐड कर दूंगी। और दही के साथ हमें जो भी आप मसाले यूज़ करते हैं वो डालिएगा फास्ट में। तो यहाँ पे नॉर्मल मैंने काली मिर्च पाउडर लिया है और भुना हुआ जीरा लिया है इसमें। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसमें सेंधा नमक जो है वो ऐड करूँगी। और ये वाला जो रायता है थोड़ा सा खट्टा मीठा अच्छा लगता है, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा शुगर ऐड किया है पिसा हुआ। तो बस यहाँ पे मैंने चॉप करी हुई हरा धनिया डाला और थोड़ा सा Mint leave डाल के और गार्निश करके इसको तैयार कर लेंगे। तो आप इसको किसी भी आलू के साथ, पूड़ी के साथ अच्छा लगता है, आप इसको एंजॉय कीजिएगा। और चलिए अब नेक्स्ट रेसिपी तैयार करते हैं जो बहुत ही स्वादिष्ट होती है। इसको तो मैं बिना फास्ट के भी बहुत बनाना पसंद करती हूँ घर में। ये दोनों रेसिपी मेरी तो फेवरेट है, मैं इनको कभी कभी भी बना लेती हूँ। तो इसके लिए मैंने Boiled Potatoes लिए हैं और इसको अच्छे से चॉप कर लूँगी। इसमें भी कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट यूज़ नहीं होंगे, बस इसमें पटैटो को अच्छे से आप बॉईल करके इसको कट कर लीजिएगा। और यहाँ पे मैंने चॉप करा हुआ हरा धनिया लिया है और एक छोटी हरी मिर्च लिया काट के, इसको भी आप बारीक बारीक चॉप कर लीजिए। आप ऑप्शनल है, यदि आप खाते हो तो यूज़ करिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं। तो यहाँ पे मैंने देसी घी लिया है और यहाँ पे मैंने मोटी तले की लोहे की कढ़ाई ली है। ये लोहे की कढ़ाई में तो बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं आलू। तो यहाँ पे एक चम्मच मैंने घी लिया है, इसको मेल्ट होने देंगे अच्छे से। जब ये अच्छे से घी गर्म हो जाएगा तो इसमें मैंने हाफ टी स्पून जीरा ऐड किया है और इसको अच्छे से फ्राई होने देंगे इसको। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसमें चॉप करा हुआ जो मैंने हरी मिर्च है वो भी ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से तड़कने देंगे और बस इसके बाद मैं इसमें आलू ऐड कर दूंगी। और आलू को कुछ नहीं, आलू को आपको इसमें बस अच्छे से फ्राई करना है। घी का क्वांटिटी देखे रहें, कम ना हो, कम रहेगी तो फिर ये आलू अच्छे से फ्राई नहीं होंगे और टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा इनका। तो बस यहाँ पे ये अच्छे से कुछ हद तक फ्राई हो गए तो यहाँ पे इसमें नमक ऐड करूँगी और काली मिर्च का पाउडर ऐड करूँगी। इसके अलावा मैं उसमें और कुछ भी ऐड नहीं करूँगी। आप जो मसाले खाते हो वो उसमें ऐड करिएगा, वरना ये सिर्फ और सिर्फ काली मिर्च और नमक से ही बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसका। बस इसको अच्छे से क्रिस्पी होने तक मैं इसको घुमाती रहूँगी अच्छे से।
चलिए तो जब तक आलू क्रिस्पी हो रहे हैं, आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऑल बेल आइकन पे क्लिक करिएगा, जिससे आपको मेरी सारी अपडेट मिलती रहे। और वीडियो आपको अच्छी लग रही हो और रेसिपी और रेसिपी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो बस जब तक ये आलू क्रिस्पी हो चुके हैं हमारे अच्छे से, और ये देखिएगा कढ़ाई से बिल्कुल अलग हट गए हैं। और यहाँ पे मैंने इसमें हरा धनिया चॉप करा हुआ वो भी मिक्स कर दिया। और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे इसको। तो इन वाले के आलू के साथ आप प्लेन दही में थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और सेंधा नमक मिक्स करके यूज़ करिएगा, तो इनसे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आई होप आपको मेरी दोनों रेसिपीज़ बहुत अच्छी लगी हो, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। And thanks for watching, bye bye.